दोस्तों नमस्कार, आधार कार्ड से Phonepe अकाउंट को कैसे बनाएंगे, आधार कार्ड से Phonepe को कैसे चलाया जाता है, इस वीडियो में आप जानने वाले हैं, वो भी लाइव प्रोसेस। अगर आपके पास डेबिट कार्ड या एटीएम कार्ड नहीं है, आप Phonepe को इस्तेमाल करना चाहते हैं और चलाना चाहते हैं तो इस वीडियो को देखते रहिए। सिर्फ आधार कार्ड के माध्यम से आप Phonepe को चला पाएंगे। आधार कार्ड से Phonepe को चलाने के लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में Phonepe एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेना है। उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Phonepe को इंस्टॉल करने के बाद आप इसको ओपन कर लेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके Phonepe को ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर इंटर करना है। तो चलिए हम यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर इंटर कर देते हैं। उसके बाद ओटीपी के द्वारा यहाँ पे अपने आप जो है ओटीपी ले लिया जाएगा और आपका Phonepe अकाउंट यहाँ पे आपका बन जाएगा। तो यहाँ पे आपको परमिशन देना है, तो अलाउ पे क्लिक करके आप यहाँ पे परमिशन दे देंगे। इसके बाद यहाँ पे देखिए प्रोफाइल पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही प्रोफाइल पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए ऐड बैंक अकाउंट, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। तो आपका जो भी बैंक अकाउंट है यहाँ पे आप सर्च कर लेंगे। तो चलिए हम अपना बैंक अकाउंट यहाँ पे सर्च कर लेते हैं। तो मेरा paytm पेमेंट बैंक है, तो यहाँ पे हम इस पर क्लिक कर देते हैं, paytm पेमेंट बैंक। अगर आपका कोई भी बैंक हो यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपका बैंक अकाउंट जो है सफलतापूर्वक यहाँ पे ऐड हो जाएगा, यानी कि Phonepe में लिंक हो जाएगा। लिंक होने के बाद अब यहाँ पे आपको यूपीआई पिन बनाना है, वो भी आधार कार्ड के माध्यम से। Phonepe में आपका बैंक अकाउंट जो है सफलतापूर्वक आपका यहाँ पे ऐड हो चुका है। अब आपको Phonepe में यूपीआई पिन बनाना है, वो भी आधार कार्ड के माध्यम से। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, फिर से प्रोफाइल पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम क्लिक कर देते हैं। आपका जो भी बैंक अकाउंट यहाँ पे लिंक होगा उस पर आपको क्लिक कर देना है। ऐसा करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं रीसेट का एक ऑप्शन दिखेगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं set UPI pin using Aadhaar number. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आधार नंबर से आप सेट कर सकते हैं यूपीआई पिन को, वो भी Phonepe में। और दूसरा ऑप्शन दिया गया है डेबिट कार्ड का भी। तो चलिए मैं आपको आधार कार्ड से दिखाता हूँ किस तरह से आप Phonepe में यूपीआई पिन को सेट कर पाएंगे। तो यहाँ पे दो ऑप्शन दिया गया है, एटीएम कार्ड या डेबिट कार्ड या आधार नंबर। तो आधार नंबर पे आप क्लिक कर देंगे और प्रोसीड वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद कुछ सेकंड आपको वेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं enter the first six digit of Aadhaar number. तो आपका आधार कार्ड का आधार नंबर शुरू के छः अंक यहाँ पे आपको फिल कर देना है। फिल करने के बाद आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, सबसे पहले जो आपका आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर है उस पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को यहाँ पे आप इंटर कर देंगे। तो चलिए हम यहाँ पे इंटर कर देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आधार ओटीपी भी लिखा गया है। आधार ओटीपी इंटर करने के बाद राइट वाले निशान पे आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद बैंक की तरफ से ओटीपी भेजा जाएगा, जिस बैंक में आपका खाता है उसी मोबाइल नंबर पे। उसके बाद वो ओटीपी यहाँ पे इंटर कर देंगे। उसके बाद राइट वाले निशान पे आप क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं set four digit UPI pin, किसी किसी में छः डिजिट का रहता है, किसी में फोर डिजिट का रहता है। तो यहाँ पे आप जो है फोर डिजिट का यूपीआई पिन एक बना लेंगे। तो बनाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं राइट वाले निशान पे आप क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपका आधार कार्ड के माध्यम से सफलतापूर्वक जो है यूपीआई पिन सेट हो जाएगा।
आधार कार्ड से यूपीआई पिन बनाने के बाद आप अपने बैंक बैलेंस को भी चेक कर पाएंगे जो आपने आधार कार्ड से यूपीआई पिन को बनाया है। इसके लिए आपको चेक बैलेंस पे क्लिक कर देना है और जो आपने आधार कार्ड से यूपीआई पिन बनाया है वो यहाँ पे इंटर करना है और राइट वाले निशान पे क्लिक करके आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका बैंक अकाउंट का बैलेंस भी यहाँ पे दिखाया जाएगा। तो इस तरह से आप आधार कार्ड से Phonepe को चला सकते हैं और आधार कार्ड से Phonepe अकाउंट को बना सकते हैं।
इस वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस बताया हूँ कि कैसे आपको आधार कार्ड से Phonepe को चलाना है। अगर ये वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल पे नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा सकते हैं।